नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रवि कुमार और आप देख रहे हैं मामबी न्यूज। नया साल आने में बस कुछ ही दिन बचा हुआ है। आज एक ऐसे पर्यटक स्थल के पास आपको लेकर आया हूं जिसे देखकर आप मनमोहित हो जाएंगे। आप यहां आने पर बरबस खींचे चले आएंगे। आपको बता दें कि ये डैम बहुत दिनों से था, लेकिन इसकी सुंदरीकरण की गई है और इतनी खूबसूरत इसे बनाई गई है कि देख सकते हैं कि नया साल आने में अभी कुछ दिन बाकी है, लेकिन लोगों की भीड़ यहाँ उमड़ने लगी है, पर्यटकों की, की भीड़ उमड़ने लगी है। यहाँ सबसे पहले आपको बता दें कि झारखंड के चतरा जिला के ये भेड़ी फार्म में बनाई गई है, जो विश्व में विख्यात था भेड़ी फार्म, जिसका अस्तित्व खत्म होने वाला है, उसी स्थल में बनाया गया, उसी स्थल में ये डैम बनाया गया और उसी नाम से शायद इसे अभी जाना जा रहा है, भेड़ी फार्म डैम से ही जाना जा रहा है। हम ऊपर चलेंगे, यहाँ के नज़ारे को दिखाएंगे और यहाँ के कुछ पर्यटकों से मिलाएंगे और उस डैम को दिखाएंगे जिसके जिस जगह पे बनाया गया है और इस रूप को इतना खूबसूरत बनाया गया। देख सकते हैं, हम कैमरा से चाहेंगे कि पहले उस डैम को दिखाएं। देख सकते हैं यहाँ जल पूरी तरह से डैम में भरा हुआ है। हम ऊपर ले चलेंगे और ऊपर से पूरे व्यू को दिखाएंगे आपको कि यहाँ स्पेशल क्या है। और यहाँ पर्यटक अब दिन पर दिन बढ़ते जा रहे हैं। जब से सुंदरीकरण हुआ है उसके बाद और भी लोगों की हुजूम यहाँ उमड़ने लगी है, पर्यटकों की, की भीड़ उमड़ने लगी है। जानने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पे क्या है विशेष पर्यटकों के लिए और क्या-क्या यहाँ इस सुंदरीकरण में बनाया गया है। आप देख सकते हैं कि जितने भी पेंट आप देख पा रहे होंगे अभी, वो अभी ताज़ा ही हुई है। हमें ये पता चला है कि छब्बीस छब्बीस दिसंबर को ये यहाँ उद्घाटन किया गया है इस पर्यटक स्थल को। लोगों की भीड़ साफ तौर से दर्शा रही है कि अब यहाँ पे लोगों का हुजूम उमड़ने लगा, पर्यटकों का हुजूम उमड़ने लगा, लोगों को अपनी ओर खींच रहा है ये डैम। ये आपको बता दें कि ये भेड़ी फार्म में ये डैम बनाया गया है। यहाँ कुछ लोग हैं, उनसे मिलाते हैं पर्यटक स्थल। कहाँ से हैं सर आप?
हम लोग चतरा शहर से हैं।
चतरा सर, सर कैसा लगा सर यहाँ का व्यू?
आ, अच्छा लगा, लेकिन अभी थोड़ा सा आ, और शुरुआत होने में महसूस हम लोग कर रहे हैं कि जल्दी शुरुआत हो जाए। और ये एक पर्यटन का एक अच्छा माने हमारे यहाँ ये स्थान हुआ है, नया स्थान है। बच्चे खास करके यहाँ पर आना बहुत पसंद कर रहे हैं।
बच्चों के लिए यहाँ पे एक पार्क भी बनाया गया है सर।
अभी पार्क शुरू नहीं हुआ लेकिन बन करके रेडी है। संभवतः एक जनवरी से ये प्रारंभ हो जाएगा। तो बच्चे उस उमंग को लेना चाह रहे हैं।
आप कहाँ से हैं?
चतरा से।
क्या नाम हुआ आपका?
सुमाया फजल।
कैसा लगा आपको यहाँ?
अच्छा।
अच्छा लगा?
हाँ।
तो देख सकते हैं कई बच्चों को भी लुभा रहा है ये डैम। यहाँ पे लोग अब आने लगे हैं, भीड़ उमड़ने लगी है और लोगों का साफ तौर से कहना है कि यहाँ पे जो बच्चों के लिए पार्क बनाया गया है उसे अभी खोला नहीं गया है। संभवतः कि एक जनवरी को उसे खोल दिया जाएगा और एक जनवरी के बाद लोग यहाँ पे और भी लुत्फ उठा पाएंगे। यहाँ पे आपको बता दें कि यहाँ नाव की भी व्यवस्था की गई है और नाव भी कुछ दिन में चालू होने वाली है। आपको बता दें कि हम जहाँ तक जानकारी हमें मिली है कि जनवरी से सारी कुछ फर्स्ट जनवरी से सारी कुछ यहाँ पे चालू कर दी जाएगी। तो कहीं ना कहीं यहाँ का व्यू, यहाँ का वातावरण, यहाँ का सुंदरीकरण और आपको बता दें कि पर्यटक के लिए ये बहुत सुंदर जगह है और यहाँ प्राकृतिक में बसा ये डैम कहीं ना कहीं मनोरम दृश्यों को दिखाता है। यहाँ पे बरबस खींचता है पर्यटकों को। आप देख सकते हैं कि डैम की खूबसूरती कितनी अच्छी है। यहाँ पे मैं हर एक एंगल से आपको दिखाने की कोशिश करूंगा। आप देख सकते हैं, कैमरे को थोड़ा वो साइड करेंगे जहाँ पे पानी में वो व्यू दिखाया जा रहा है, लोग वहाँ पे जा रहे हैं और वहाँ पे आनंद ले रहे हैं। पुल की तरह बनाया गया, वहाँ पे भी जाके आनंद ले रहे हैं। और नई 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 बनी हुई है ये डैम, अभी यहाँ उद्घाटन 26 दिसंबर को हुआ है और लोग अब इतना जल्द इसे पहचानने लगे हैं और लोगों की भीड़ आप साफ तौर से देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे लोग अब पहुँचने लगे हैं। तो आप जहाँ भी देख रहे होंगे ये वीडियो, अगर आपको ये डैम अच्छा लग रहा हो तो आप भी अपने सौ परिवार के साथ आकर यहाँ पे आनंद ले सकते हैं। कुछ यहाँ पे नवयुवक हैं, उनसे मिलाने की कोशिश करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि यहाँ कैसा लग रहा है उन्हें आकर के। सर, आपका नाम क्या हुआ?
रंजीत कुमार यादव होलमगड़ा।
कहाँ से हैं आप? कैसा लगा ये?
बहुत अच्छा।
अच्छा, डैम की खूबसूरती के और बढ़ाती है। ये देख सकते हैं कि यात्रियों के लिए, पर्यटकों के लिए ये जगह जगह पे बैठने के लिए सुविधा बनाई गई है, जहां जब वो घूमकर थक जाएंगे तो ऐसे शेड बनाए गए हैं, लगभग तीन चार पाँच ये शेड बनाए गए हैं जहां पे पर्यटक आकर आराम कर सकेंगे। और पूरी तरह से बहुत सुंदर बनाया गया है, बहुत खूबसूरत बनाया गया है। अब उस व्यू की तरफ लेके चलेंगे आपको, जहाँ लोग ज़्यादा जाना पसंद कर रहे हैं, वहाँ पर घूमना पसंद कर रहे हैं। उस व्यू को भी मैं नज़दीक से दिखाऊंगा आप सभी को, तो बने रहें और आगे इस दृश्य को मैं दिखाता रहूंगा आप लोगों को। आप देख सकते हैं वो व्यू पर हैं हम, जहां पे लोग ज़्यादा पहुंच रहे हैं और यहां पे सेल्फी के लिए लोग पहुंच रहे हैं। आप साफ तौर से जब आप देख सकते हैं कि जब आप डैम के पानी के नज़दीक हों तो लोगों को बरबस खींचता है ये पानी अपनी ओर, ये सुंदरता अपनी ओर। और ये नया ही डैम अभी उद्घाटन हुआ है और इतनी भीड़ होने लगी है, तो कहीं ना कहीं ये अपने आप में एक अनूठी कहानी लिख रही है। और मैं जिस तरह देख रहा हूँ यहाँ की भीड़ और यहाँ के सुंदरीकरण को देख रहा हूँ, आने वाले समय में ये पर्यटन को एक बड़ा सूचना दे रहा है, बड़ा बढ़ावा दे रहा है। यहाँ पे कुछ लोग हैं, कुछ नवयुवक हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि कैसे लगते हैं यहाँ पे आने के बाद। सर, आप कहाँ से हैं सर?
चतरा से ही हैं।
चतरा से हैं सर।
जी।
यहाँ पहली बार आए हैं सर, कैसा लगा यहाँ का व्यू?
जी। नहीं, पिछले बार एक बार आए थे तो लगा कि कोई जगह ही नहीं है, लेकिन अब तो देख के एकदम मनमोहक लग रहा है, एकदम बहुत सुंदर दृश्य है, बहुत सुंदर यात्री लोग को पर्यटक के क्षेत्र में बहुत सुंदर लग रहा है।
भी थोड़ा सा आनंद ले लेता हूँ इस डैम का। देखते देखते देख सकते हैं कि साफ तौर से यहाँ पे जो जल है बहुत नज़दीक है और ये सेल्फी के लिए यहाँ पे लोग पहुँचते हैं और बहुत खूबसूरत ये स्थल है। हम भी चाहेंगे कि आप जहाँ से भी देख रहे हो इस जगह पे आए, इस डैम पे आए और देख सकते हैं पहाड़ों के बीच में ये प्राकृतिक सौंदर्य के बीच में ये बसा हुआ ये डैम है। आप जब भी आएंगे तो यहाँ पे प्राकृतिक का ये सौंदर्य, ये झटा देखकर आपको मनमोहित कर लेगा, अपनी ओर बरबस खींच लेगा। तो कहीं ना कहीं ये खूबसूरत डैम जो बना है भेड़ी फार्म में, आप लोगों के लिए, पर्यटकों के लिए ये बहुत बड़ा एक स्थल हो चुका है। हम जब ये न्यूज़ बना रहे हैं, अभी जनवरी फर्स्ट जनवरी आने में काफ़ी समय है और उससे पहले इतनी भीड़, तो कहीं ना कहीं आप समझ सकते हैं कि फर्स्ट जनवरी को यहाँ की आप देख सकते हैं कि हम जैसा बताएं कि भेड़ी फार्म का ये डैम है और डैम में इतनी खूबसूरती बढ़ गई है कि लोग अब यहाँ बरबस खींचे आ रहे हैं। मेरे पीछे आप देख पा रहे होंगे बच्चों के लिए जो पार्क बनाया गया है वो कहीं ना कहीं मनमोहित करता है लोगों को। और लोग जब बाहर निकलते हैं तो खास करके अपने बच्चे के लिए ही खास करके निकलते हैं कि वो बच्चे खा, खास करके एंजॉय कर पाएँ, उसके लिए विशेष करके यहाँ पार्क बनाया गया है। और ये पार्क का अभी उद्घाटन हो चुका है, लेकिन बंद रखा गया कुछ कारणों से। ये एक तारीख को जहाँ तक हमें सूचना मिली है, फर्स्ट जनवरी को ये पूरी तरह से खोल दिया जाएगा बच्चों के लिए। देख सकते हैं बच्चों के लिए झुलुआ लगाया गया है, बच्चों के लिए बहुत सारी चीज़ें लगी हुई हैं। कहीं ना कहीं ये खूबसूरती को और बढ़ाएगा, बैठने के लिए बनाया गया, झरने लगाए गए हैं, बहुत खूबसूरत दृश्य को दर्शा रहा है। तो कहीं ना कहीं ये एक चतरा जिला के लिए एक अलग पर्यटक का स्थल बनने जा रहा है। कहीं ना कहीं अभी जनवरी आने में, जैसा मैंने पहले भी कहा, अभी कुछ दिन बाकी हैं, लेकिन लोगों की भीड़ उमड़ रही है। लोग अभी से ही यहाँ आना स्टार्ट कर दिए हैं। कुछ लोग हैं यहाँ से जानते हैं कि बच्चे के लिए वो यहाँ आए हुए हैं, अगर ये खुल जाता है तो कैसा लगा। भैया कहाँ से आप?
चतरा।
चतरा से। कैसा लगा यहाँ का व्यू, कैसा लगा?
अच्छा लगा।
नेता यहाँ से जा रही हैं, उन्हें मिल गए हम रास्ते में, उनसे बात करते हैं और जानने की कोशिश करेंगे कि ये आपके जिला में, मैडम सबसे पहले स्वागत है। आ, क्या ये जो डैम का उद्घाटन हुआ है 26 तारीख को, चतरा के लिए एक सौगात ही कहा जाए, कैसा लग रहा है इसके बारे में बताएं।
सबसे पहले रवि जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि भद्रकाली छोड़ के आप यहाँ आए इस सैलानियों को देखने के लिए। और ये आपको बता दूं कि ये बहुत दिन से यहाँ के क्षेत्रीय लोगों का मांग था कि यह डैम जो आप देख रहे हैं पूरे चतरे जिलों में जो पानी का सप्लाई होता है यहीं से होता है। बशर्ते ये जीर्ण शीर्ण के चलते पूर्ववर्ती सरकार का कभी आज तक ध्यान नहीं रहा। जब हमारी गठबंधन की सरकार आई तो आप देख रहे होंगे कि चतरा में विकास का बयार जिस तरह से बह रहा है ये प्रत्यक्ष दिखाई दे रहा है। और यहाँ के लिए, खासकर यहाँ के क्षेत्रीय लोगों के लिए ये बहुत बड़ा सौभाग्य की चीज है, बात है कि हम लोगों के घर के पास एक समझिए कि क्या बोला जाए, मतलब पिकनिक स्थल जो है बहुत ही अच्छा है, और बहुत ज्यादा खींच रहा है।
सैलानियों को अपनी ओर खींच रहा है।
ये चीज देखने का है कि आप अभी भी देख सकते हैं कि पूरा अगर चारों ओर अगर कैमरा घुमा दें तो देखने से ही लगेगा कि अभी चार दिन बाकी है, फिर भी देखिए सैलानियां।
ये जो बच्चों के लिए पार्क बना हुआ है वो एक तारीख को खुलेगी।
वो बच्चों का पार्क खुला है, थोड़ा सा उसमें कुछ ये है घास वगैरह लगा हुआ है जो गीला है, जिसके चलते बच्चों को खेलने के लिए बहुत अच्छा सुविधा यहाँ किया गया। ये जो जहाँ खड़ा है ये क्षेत्र सत्यानंद भोक्ता का पाता है, कहीं ना कहीं उनका ध्यान इस ओर आकर्षित हुआ है, क्योंकि पहली बार जब वो मंत्री बने थे तो शायद उनका जेहन में ये नहीं था, लेकिन अब की बार जब वो मंत्री बने तो उनके जेहन में विकास का जो ध्यान होता है आकर्षित हुआ है। और खासकर इस क्षेत्र के लिए जो ये विकास का हुआ है, नन्हे मुन्ने बच्चे जब इधर आकर्षित होते हैं तो मनमोहक एक दृश्य होता है जो हम सबों के लिए बहुत मतलब गर्व की बात है कि चतरा जिला में एक जब लोग जाता था कहाँ पार्क है तो विनय भारती पार्क।
चतरा जिला के लिए एक बड़ी बात।
अब चतरा जिला जाने के क्रम में पहले ही 10 किलोमीटर पहले ही लोग कहेंगे थोड़ा सा भेड़ी फार्म पार्क हम घूम के आ जाते हैं। सैलानियों के लिए बहुत बड़ा अच्छा है और बहुत मनमोहक दृश्य है यहाँ का।
बहुत सुंदर, बहुत अच्छा बात कहा इन्होंने कि चतरा जिला के लिए एक इतिहास है, एक सौगात है। यहाँ पे बहुत सुंदर ये पार्क बना हुआ है और नया साल आने वाला है। नया साल में आप अपने परिवार के साथ अगर घूमना चाहते हैं तो इस जगह पे आप आ सकते हैं और बहुत खूबसूरत ये दृश्य है। और भी कुछ स्थलों में दिखाएंगे आपको कि यहाँ पे और क्या-क्या सुविधा है आप सभी पर्यटकों के लिए। बने रहे मेरे साथ।
पर्यटक स्थल पे आते हैं तो सबसे पहले देखते हैं कि महिलाओं के लिए शौचालय है या नहीं, वो सबसे पहले देखते हैं। आपको बता दें कि ये पर्यटक स्थल बनाया गया है, इतना खूबसूरत बनाया गया है और ये जो शौचालय बनाया है उसे भी इतना मॉडिफाई करके बनाया है कि लुक इसका बहुत खूबसूरत लग रहा है और महिलाओं की सुरक्षा को देखते हुए ये बहुत खूबसूरत चीज़ है। आप देख सकते हैं यहाँ शायद ये कार्यालय बन रहा है इस डैम का, यहाँ पे कार्यालय होगा उनका। सारे तौर से आप देख सकते हैं बस एक जनवरी से सारी विधि व्यवस्था यहाँ पूर्ण होने वाली है। यहाँ पे पार्किंग भी लग, बना हुआ है, सब कुछ बहुत सुंदर लग रहा है। और ये चतरा जिला के लिए ही नहीं, पूरे झारखंड के लिए एक सौगात लेकर आया है। भेड़ी फार्म जाना जाता था पूरे विश्व में, लेकिन अब ये डैम अब पूरे झारखंड में एक नया रूप में आया है, नया पहचान लेकर आया। अब देख सकते हैं कि वैसा शौचालय पुरुषों के लिए भी बनाया गया है। दूसरी ओर मैं कैमरे को सामने करके दिखाना चाहूँगा, पुरुषों के लिए भी एक साइड बनाया गया है और महिला के लिए एक साइड अलग अलग दोनों बनाया गया है। और अभी मैं बार बार यही कह रहा हूँ कि जनवरी फर्स्ट जनवरी आने में अभी काफ़ी समय है, और लेकिन पर्यटकों की भीड़ दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। यहाँ पे 26 तारीख को यहाँ पे उद्घाटन किया गया है और ये लुक, ये खूबसूरती बरबस लोगों को अपनी ओर खींच रही है। मैं एक बार दूर से पूरे व्यू को आपको दिखाना चाहूँगा। देख सकते हैं यहाँ से रंग बिरंगी ये डैम कितनी खूबसूरत लग रही है। यहाँ पे जितने भी पर्यटक पहुँच रहे हैं, आनंद ले रहे हैं। यहाँ पे झारखंड की इस वादियों की, ये प्राकृतिक वादियों से लबालब ये जगह, ये सौंदर्य, ये आपको झारखंड में ही देखने को मिलेगी। ऐसी सौंदर्य आप जब भी ऐसे जगह पे आते हैं तो प्रकृति के बीच में रहना चाहते हैं, अपने बच्चों के साथ एंजॉय करना चाहते हैं और ये खूबसूरत जगह है। मैं सजेस्ट करना चाहूँगा अपने चैनल के द्वारा कि आप जब भी घूमने आए, अपने परिवार के साथ आए तो ये भेड़ी फार्म का डैम जरूर आए, जो बहुत खूबसूरत बनाया गया है। और फर्स्ट जनवरी को यहाँ लाखों की भीड़ होने की संभावना है। तो अभी भी हम बता दें कि जब यहाँ मैं रिपोर्ट बना रहा हूँ, न्यूज़ बना रहा हूँ, उस समय यहाँ कम से कम एक हज़ार से प्लस लोग यहाँ पहुँचे हुए हैं इस मनमोहक दृश्य को अपने आंखों में, अपने दिलों में कैद करने के लिए। जब ऐसे स्थल बनते हैं, आपको बता दें, ऐसे स्थलों पे लोग पहुंचते हैं और लोग पहुंचने के बाद यहाँ पे बता दें कि कार्यों का यहाँ पे जितने भी लोगों का होता है, यहाँ व्यापार का सृजन बढ़ता है, यहाँ कमाई का सृजन बढ़ता है। यहाँ पे भैया जी हैं, कहाँ से अभी आप?
मैं यूपी से हूँ भाई।
यूपी से। यहाँ कहाँ रहते हैं आप?
चतरा।
का, ये डैम बनने से आप लोगों के बिजनेस में बढ़ोतरी हुई है?
क्यों नहीं, बढ़िया हुई।
अच्छा लग रहा है?
नहीं सही है। अच्छा क्यों नहीं?
सरकार अच्छी कर रही है तो कहीं ना कहीं ये डैम खूबसूरत लगा आपको।
बढ़िया कर रही सरकार, क्यों नहीं? बिल्कुल, क्यों नहीं लगा?
लोग यहाँ डेली कितने आ जा रहे हैं?
आ जाते हैं सात आठ सौ हज़ार आदमी भी आता है।
हजार आदमी भी आ जा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं देख सकते हैं कि यहाँ पे एक गुपचुप बेच रहे हैं भैया जी। उन्होंने साफ तौर से कहा, कहा है कि लोग यहाँ पहुँचने लगे हैं और डेली के यहाँ पाँच सौ हज़ार लोग पहुँचने लगे हैं। कुछ और यहाँ पे बच्चे हैं वो लेस कुरकुरे बेच रहे हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे। भैया जी भागिए नहीं आप।
परसों से।
क्या नाम हुआ आपका?
अमर कुमार दांगी।
भीड़ यहाँ कितनी हो रही है?
बहुत ज़्यादा।
भीड़ हो रही है, बिक्री होती है?
हाँ।
हो रही है। अच्छा लग रहा है ये डैम देखकर?
यस।
तो देख सकते हैं ऐसा जब बनता है डैम या नए पर्यटक स्थल बनते हैं तो लोगों का एक व्यापार का सृजन भी बन जाता है, लोगों का व्यापार। युवक हैं भैया जी हैं, कहाँ से हैं भैया, आपका नाम क्या हुआ?
मेरा घर मेरा नाम विक्रम कुमार दांगी है। हम बाराबागी गांव से आए हुए हैं, बगल के ही गाँव है।
कैसा लगा ये डैम सो बताएं हमें।
डैम तो पहले से बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो चुका है, पहले इतना ज़्यादा अच्छा नहीं था। हम लोग बचपन से यहाँ आते हैं, अभी तो बहुत ज़्यादा अच्छा हो चुका है, बहुत पार्क उर्क बन गया है, डैम का भी खूबसूरती बढ़ गया है।
पर्यटक स्थल यहाँ रोज इतनी भीड़ हो रही है अब
हाँ अभी बहुत ज़्यादा है, अभी थोड़ी देर में बहुत और भी ज़्यादा हो जाएगा, अभी तो कम है।
तो कहीं ना कहीं जनवरी अभी आने में बाकी है और अभी लगता है हज़ार दो हज़ार लोग आ जाते हैं डेली।
हाँ हाँ एकदम उससे भी ज़्यादा, हज़ार से भी ज़्यादा आदमी आ जाता है यहाँ पे।
उससे भी तो कहीं ना कहीं ये मनमोहक दृश्य लोगों को अपनी ओर बरबस खींच रहा है। आप कहीं से भी हो तो ये भेड़ी फार्म डैम है, आप आए चतरा जिले में और इस स्थल पे डिपोट जरूर करें और इस स्थल पे घूमें, ये मनोरम दृश्य को देखें, अपने परिवार के संग आए और ये मनोरम दृश्य का आनंद लें। पर्यटक स्थल हो और दोस्तों की मंडली ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। और पिकनिक की मज़ा तो दोस्तों के साथ ही आती है। यहाँ देख सकते हैं कि मैं पहुँचा हूँ भेड़ी फार्म डैम के पास और यहाँ दोस्तों की मंडली मूढ़ी का पिकनिक मना रहे हैं। जानने की कोशिश करेंगे कि इन्हें कहाँ से हैं। सबसे पहले ये बताइए भैया, कहाँ से आप?
जमरी बकसपुरा से हैं।
अ, क्या नाम हुआ आपका?
उदय कुमार सिंह।
ये पर्यटक स्थल पर्यटकों के लिए कैसा लग रहा है, डैम कैसा लग रहा है, सो बताएं।
अच्छा लग रहा है।
बहुत अच्छा। यहाँ की विशेषता क्या है भैया, ये बताएं हमें।
यहाँ का देखिए, यहाँ का विशेषता जो काफ़ी दिनों से ये डैम है, जो कि पूरे चतरा में लगभग लगता है कि पानी का जो स्रोत है, एक माध्यम बन चुका है।
यहीं से जाती थी।
हाँ, हम हमें हमें जहाँ तक जानकारी है कि चतरा चतरा वासियों को लग काफ़ी ये तालाब जो है से लाभदायक है।
एक चीज़ बताएं, ये उद्घाटन के बाद यहाँ लोग की जो जिस तरह बढ़ रहे हैं, या बच्चे के लिए जो पार्क बनाया गया है, कहीं ना कहीं बच्चे का पार्क एक तारीख से चालू होने के बाद और भीड़ बढ़ सकती है।
जी, हो सकती है, संभावना है।
यहाँ बनने के बाद रोजगार भी बढ़ा है, यहाँ लोग पहुँचने लगे हैं, काम बेचने लगे हैं, सामानें बिकने लगी हैं, तो कहीं ना कहीं रोजगार भी बढ़ा है,
हाँ जी, छोटी छोटी जैसे गरीब हैं, गरीब लाचार जो है यहाँ ठेला लगा करके और है ना कुछ दुकान वगैरह करके अपना रोज़गार रोजी रोजी का एक माध्यम बना है।
कमाई कर तो कहीं ना कहीं इन्होंने साफ तौर से कहा और बहुत बड़ी बड़ी बात कही है कि गरीब तबके के लोग जो होते हैं यहाँ पे आकर एक नए रोजगार का सृजन हुआ है। यहाँ पे लोग आएंगे, ठेले लगाएंगे, जो गरीब के परिवार के आके कुछ ना कुछ वो यहाँ से कमा सकते हैं। तो ये एक रोजगार का सृजन भी है ये डैम। तो जहाँ भी हो इस डैम को विजिट करें और घूमने।